हेलो दोस्तों, Anzle Reasarch Center में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम फिर से जाएंगे गुजरात। हाँ, गुजरात की सैर करने, जहाँ पर दारू बंदी है, लेकिन वहाँ पर खुलेआम दारू मिलती है। हाँ, इसके बहुत सारे केसेस सामने आते हैं, न्यूज़पेपर में भी हम देखते हैं, बहुत सारी दारू की गाड़ियाँ पकड़ी जाती हैं बॉर्डर पर हो या फिर बॉर्डर से अंदर आने के बाद हो। दोस्तों, वैसे तो शराबबंदी बिहार में भी है, मिज़ोरम में है, यानी बहुत जगह है, परंतु गुजरात में सबसे पहले से यानी कि आज़ादी के समय से ही शराबबंदी है। पर मुझे तो ऐसा लगता है कि जहाँ पर शराब की छूट है, जैसे कि महाराष्ट्र हुआ, गुजरात, राजस्थान हुआ या उत्तर प्रदेश हुआ, वहाँ से ज़्यादा शराब तो गुजरात में मिलती है। और शराब मिलती है तो उसका कोई प्रॉब्लम क्यों नहीं है किसी को, यानी कि पुलिस क्या करती है, पुलिस इस, या फिर पुलिस का ही इसके पीछे पूरा का पूरा हाथ है। हाँ दोस्तों, पुलिस एक छोटे से छोटे मुजरिम को पकड़ लेती है तो जो गली गली शराब बेचते हैं, दुकानें खोल कर बैठे हैं, उन लोगों को क्यों नहीं पकड़ती? शराब का धंधा क्यों नहीं गुजरात बंद करवाती? यानी कि दोस्तों, सबसे पहले शराबबंदी जो है वह गुजरात में हुई, उसके बाद नागालैंड में हुई, तीसरा नंबर मिजोरम का था और चौथा नंबर बिहार का आया। दोस्तों, फिर भी इन दूसरे राज्यों में गुजरात की तुलना में शराब कम मिलती है। हाँ, बिहार में थोड़ा मिलती है पर दूसरे राज्यों में कम मिलती है, पर गुजरात ने तो रिकॉर्ड ही तोड़ दिया है कि ये कैसी शराब बंदी, जहाँ पर देखो वहाँ पर पार्टियाँ होती रहती हैं, जहाँ पर देखो वहाँ पर लोग आजकल तो रोड पर शराब पीकर पड़े हुए मिलते हैं, तो भी पुलिस कुछ नहीं करती है। तो क्या करना चाहिए? आ, सरकार पुलिस के लिए कोई कायदा बनाए या तो फिर शराब को लीगल कर दे, या अगर बंद करना है तो फिर परफेक्टली प्योरली बंद कर देना चाहिए, क्योंकि शराब पीने से जो नुकसान होते हैं उनके बारे में अगर आप जानोगे तो आज के बाद आप शराब पीना ही छोड़ दोगे जानने के बाद, क्योंकि शराब पीने से घर तो बर्बाद होते ही हैं, पैसे बर्बाद होते हैं, माइंड अपसेट होता है, माइंड ख़राब होता है, कितने लोगों के घर टूट जाते हैं और बीमारी आती हैं वो अलग। और दोस्तों, आजकल तो एक नया ट्रेंड निकला है कि शराब पीने में तो महिलाओं ने पुरुषों को पीछे छोड़ दिया। हाँ, आजकल महिलाएं पुरुषों से ज़्यादा शराब पी रही हैं, ऐसा एक सर्वे में पता चला है दोस्तों। तो दोस्तों, शराब आती कहाँ से है गुजरात के अंदर, ये मेन बात है। पीना दूसरी बात है, आएगी तो पिएंगे ना। तो बॉर्डर पर बॉर्डर पुलिस क्या करती है, या गवर्नमेंट में जो भी आबकारी विभाग है या चेक पोस्ट्स हैं, वो लोग पैसे लेके आने देते हैं या किस तरह से शराब आती है उसका कुछ पता नहीं चलता है, पर शराब आती है और बिंदास पी जाती है।